हमारे वैदिक ध़र्मों में दिनों का बड़ा महत्ह है। हर दिन को किसी देवी देवता से जोड़ कर देखा जाता है। उसी प्रकार भगवान सूर्व को समर्पित है रविवार, कहते हैं। रविवार को भगवान सूर की की गई पूचा विशेश फलदाई होती है आईए जानते हैं किस प्रकार करें रविवार को भगवान सूर की उपासना अगर आप भगवान सूर के समान तेजस्वी और गुडवान होना चाहते हैं तो उनकी कृपा को प्राप्त करना अति अर्पित करें कलश में आप रोली और पीले पुष्प डालकर भगवान सूर को अर्ग दें जिससे उनकी विशेश क्रपा आपको जरूर प्राफ्थ होगी भगवान सूर को अर्ग देते समय ओम सुर्याय नमह का जाप अवश्य करें सूर को अर्ग देने के पशात 108 बार लाल आसन पर विराजित होकर भगवान सूर के मंत्र का निरंतर जब करें जिससे आपकी बुद्धी और विवेक का विकास तो होगा ही साथी आत्मिक शांति का भी एहसास होगा भगवान सूर की साधक दिन में तीन बार आराधना कर सकते हैं जिससे भगवान सूर की विशेश क् प्रतिष्ठा और सम्ध्या कालिन सूर्देव की वंदना से सुक और संपनता की प्रतिष्ठा की प्रतीक हैं, अता इनका पूजन विशेश फलदाई माना जाता है। वैसे तो हर सुबह उठकर सूर नमस्कार करने की प्रता है जो आपको निरोगी तो बनाती ही है, साथ में आपको विवेकवान और बुद्धिमान भी बनाती है। अता आप हर सुबह उठकर भगवार सूर को अर्ग तो दे ही साथ ही रविवार को बताएगे इन प्रक्रियाओं को अपना कर उनकी आराधना जरूर करें। ऐसी ही विजित्र और रहसमही कहानियों के लिए हमारे नेक्स न्याने स्प्रिश्वल को सब्सक्राइब करें। नेक्स न्याने स्प्रिश्वल से अभी शेक चौहान की रिपोर्ट।